गोड इबनिंग प्रेंट्स कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे से होंगे देखिए यह हमारा ही छोटा सब पार्क है इस पार्क में मैं आई थी तो सोची कि देखिए उस वक्त आपको मैंने कोश्मस का प्लांट दिखाया था जो बहुत ही छोटा छोट टा था लेकिन आज यह कौश्मस का प्लांट बड़े हो चुके हैं और देखिए इसमें खुबशुरत सलक कर लेती हैं आपके साथ थोड़ा कितने खुब शुड़ाताएं हों यह देखें यह पूरा फूल पार्क जो है वो कॉश्मस से भरा हुआ है यह चलिया आप भी हमारे शाथ ही घुम लीजिए थोड़ा थोड़ा छोटे भी हैं अभी यह देखें आठ दस दिन में इसके भी फ्लावर्स बहुत अच्छे से आ जाएंगे देखें और बीच बीच में ऐसा काना लीली लगा हुआ है और बीच में एक फर्न का पेर लगा हुआ है यह देखें और यह देखें यह कॉस्मस जो है पूरा फ्लावर से भरा हुआ है देखें आईए आप फूल हमारे साथ घुम लीजिए पार्क में हमारे साथ आप भी इंज्वाई कीजिए देखें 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 हैं इसके ख्लावर देखें कितना खुबशुरात आया हुआ है और कलियां कितनी लगी हुई है देखें पार्क है यह साउंड का इग्नोर किजिएगा बाहर का साउंड है पार्क है है लोग यहां एक्सरसाइज कर रहे हैं बचे खेल रहे हैं और यह देखें कॉस्मस का जो प्लांट है ना कितना खुब्सूरत है देखें द yourself a और शारा यहां पूरा फूल कॉस्मस ही लगा हूवा नगा है में दो कलर में सबस्क्राइब यह देखें और येलो यह देखें दो कलर में सब्सक्राइब है किनारे किनारे आपको काना लीली मिलेगा काना लीली का फ्लावर लगा हुआ है और बीच में एक प्लांट लगा हुआ है बॉन्सोई का जो फर्न है और पूरा पार्क देखिएगा तो आपको इस टाइप का दिखाई देता है किनारे से आपको बड़े बड़े पेंड लगे हुए हैं बीच में आधा देखिएगा तो बॉन्सोई लगा हुआ है यह देखिए तो यह हमारा छोटा सा पार्क यह हमारे पार्क का टूर है यह हमारा पार्क आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और यह देखिए लग रहे ना ब्यूटिफूल बहुत खुबसूरत और यह कॉस्मस तो चारों तरप इतना सुंदर सुंदर फ्लावर खिले हुए है यह बहुत ही प्यारा सा है आप देखिए थैंक्यू पूर वाचिंग